नमस्कार मेरे भाइयों और बहनों, आज हमारे पास में प्रॉब्लम आई है whatsapp पे lock kaise lagaye। अगर आपको whatsapp पे lock लगाना नहीं आता है, आप whatsapp पे lock लगा के रखना चाहते हैं आपके फ़ोन के अंदर, आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। इसके अलावा अगर आप ये चाहते हैं किसी एक चैट के ऊपर lock लगा के रखना चाहते हैं तो इसकी वीडियो ऑलरेडी बना रखी है। अगर इसकी वीडियो देखनी है तो आई बटन में यहाँ पर जाके ओके कीजिए और मेरी दूसरी वीडियो देख सकते हैं। और किसी भी मेरे भाई को, किसी मेरी बहन को कोई भी प्रॉब्लम है मोबाइल से रिलेटेड, तो आप मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपकी जो भी प्रॉब्लम है आप मुझे बता सकते हैं, आपका भाई आपका रिप्लाई ज़रूर करेगा। क्योंकि दोस्तों मेरा मिशन है आपकी प्रॉब्लम, जो भी प्रॉब्लम है उसका SOLUTION करना। अभी हम आज की जो प्रॉब्लम है उसका क्या SOLUTION है वो देख लेते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको आपकी whatsapp ओपन करनी है। whatsapp ओपन करने के बाद में यहाँ पे देखिए तीन जो डॉट है यहाँ पर ओके करना है, ठीक है। तीन डॉट पे ओके करने के बाद में यहाँ पे सेटिंग के ऊपर ओके करना है। सेटिंग पे जब ओके करोगे तो यहाँ पे सेकंड नंबर पे देखिए अकाउंट लिखा मिलेगा आपको, यहाँ पर ओके करना है। इसके बाद में जो लॉक का जो निशान है यहाँ पे प्राइवेसी लिखा हुआ है, यहाँ पर ओके करना है। यहाँ पर ओके करने के बाद में बिल्कुल आपको लास्ट के अंदर आ जाना है। लास्ट में यहाँ पे fingerprint lock या फिर पिन लॉक का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा, ठीक है। इसको क्या करना है आपको यहाँ पर आपको इनेबल करना है। अगर आपके फ़ोन के अंदर fingerprint का ऑप्शन है तो आपसे fingerprint आपके मांगे जाएंगे, ठीक है। और ये पूछेगा आपको लॉक कितने टाइम के लिए लगाना चाहते हैं। जैसे आप whatsapp चालू की और बैक किया और तभी लॉक लग जाए तो आपको इमीडिएटली करना है, ठीक है। एक मिनट के बाद कर सकते हैं, तीस मिनट के बाद कर सकते हैं, इस तरह से इमीडिएटली कर सकते हैं। तीनों में से कोई भी आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से चुन लीजिएगा। और अभी लॉक यहाँ पे लग चुका है, whatsapp के ऊपर लॉक लग चुका है। अभी मैं दिखा भी देता हूँ आपको। जैसे ही मैं whatsapp को चालू करूँगा तो fingerprint मांग रहा है, तो फिंगर पे ओके करूँगा। अभी ये whatsapp चालू है और whatsapp जैसे ही मैं ओपन करूँगा तो अभी दोबारा से लॉक मांगेगा। और जैसे मैंने अभी लॉक किया फ़ोन को और दोबारा से ऑन किया तो ये पहले मैन लॉक मांग रहा है मेरे से। लॉक लगाने के बाद में whatsapp का भी लॉक मांग रहा है। जैसे मैंने फिंगर लगाया तो मेरा whatsapp ओपन हो गया। तो इसी तरह से आप अपने whatsapp के ऊपर लॉक लगा सकते हैं। और अगर आपके फ़ोन के अंदर fingerprint का ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पर पिन डालने का ऑप्शन मिलेगा आपको। पिन अगर चार अक्षरों का कोई भी पिन आप लगा सकते हैं यहाँ पर। जब भी आप whatsapp को ओपन करोगे तो वहाँ पे पिन डालोगे तभी आपका जो whatsapp है ओपन होगा, अदरवाइज़ ओपन नहीं होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कीजिए, आपके दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर कीजिए ताकि किसी की मदद हो जाए। और अगर आपकी कोई पर्सनल प्रॉब्लम है, आप उसको लेके मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप मुझे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपका भाई आपका रिप्लाई ज़रूर करेगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई प्रॉब्लम को लेके। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।